हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं आशीष सुतार फिर से स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel my technical Gyan में। तो जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि आप यहां पर हेडर image कैसे चेंज कर सकते हो, आज की वीडियो में हम इसके नीचे वाला सेक्शन एडिट करेंगे। ये अपन आज है कि ये पूरा ही एडिट कर देंगे, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा इजी भी हो जाएगा क्योंकि एक ही वीडियो में पूरा इसको कवर कर देते, ताकि ये अपना कोर्स ज़्यादा लंबा नहीं भी ना बने और आपको एक एक सेक्शन एक ही बार में मैं समझा दूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको चेंज करने का तरीका वैसे ही रहेगा। आप यहाँ पर जाइए, इस अबाउट मी को कॉपी कर लीजिए, इसको मैं यहाँ पर कंट्रोल सी करूँगा, यहाँ पर जाओ, कहीं पर भी क्लिक करो, कंट्रोल एफ करो, ठीक है, और यहाँ पर कंट्रोल we करके और एंटर मार दो, ठीक है। ये अपना आ गया अबाउट सेक्शन। अब यहाँ से आपको चेंज करना है तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर आप आ जाओ, ये, ये वाला अपना फर्स्ट पॉइंट ये होता है। तो यहाँ पर आपको जॉन डे ये जो भी नाम दिख रहा है आप यहाँ पर जाइए, ठीक है, ये अबाउट में, और यहाँ पर आपको नेम दिख रहा है तो इस नेम को यहाँ से बैक स्पेस करिए और यहाँ पर अपना नेम टाइप कर दीजिए, ठीक है, नेम हो गया। उसके बाद आप यहाँ पे यहाँ पर नीचे जाइए, यहाँ पर ये इसका डिस्क्रिप्शन लिख रखा है, जैसे कि ये वाला था जो, तो मैं इसमें क्या है कि ये इसको पूरा चेंज नहीं करूँगा, मैं आपको थोड़ा सा एक आइडिया दे देता हूँ। तो आप यहाँ से मैं इसको इतना सा डिलीट करता हूँ एक बार, आपको ये बताने के लिए यहाँ पर चेंज होता है, ठीक है। मैं आपको इसको खाली आशीष लिख देता हूँ, ये इतना सा चेंज हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये अपने पास address वगैरह, phone number, ये सारा ईमेल और ये वेबसाइट आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, मैं तरीका बता देता हूँ। अगर आपके पास वेबसाइट नहीं है तो आप इसको यहाँ से डिलीट करोगे, वो भी बता दो कैसे। सबसे पहले आपको यहाँ पर address चेंज करना है तो आप यहाँ पर address चेंज कर सकते हो। जैसे कि मैं इसको यहाँ पर आ, इतना सा काट लेता हूँ एक बार, आप पूरा ही कर लेना क्योंकि मैं अभी क्या है इसमें पूरा है। और यहाँ पर मैं एक बार लिख देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर, ठीक है, इसके आगे मैंने उदयपुर लिखा ताकि क्या है आपको थोड़ा सा चेंज दिख सके। यहाँ पर मैं ये नंबर काटता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैं ये नंबर काटता हूँ और प्लस नाइन्टी वन करके और कोई भी एक रैंडम नंबर यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये आपकी जो डोमेन नेम, तो आप वेबसाइट ऐड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर खाली एडमिन हटा के एक बार आपको चेंज करके बता रहा हूँ खाली सी। आइए, आपके पास अगर ईमेल हो तो वो ईमेल पूरा ही डाल देना, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर ये और यहाँ पर ये जीमेल कर देता हूँ मैं इसको, ठीक है। तो आशीष जी मेल डॉट कॉम ऐसे मैंने कर दिया। और वेबसाइट तो यहाँ से आपकी नहीं है वेबसाइट, तो इस सेक्शन को यहाँ तक पकड़ो और इसको बैक स्पेस कर दो, ठीक है। और यहाँ पर आप, ठीक है, इतना सा हो गया। इतना सा करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये आपका इतना पूरा एडिट हो चुका है और ये आपने वो सारा डिलीट भी कर दिया। अब यहाँ पर आप इसको बैक स्पेस भी कर सकते हो, ठीक है। ये इतना सा एडिट होने के बाद आपको अब ये वाला सेक्शन एडिट करना है, तो इसका भी मैं आपको बता देता हूँ साथ ही साथ। या चलो मैं इसको इसको एक बार सेव कर लेता हूँ, फिर मैं आपको थोड़ा सा चेंज करके बता दूँ, अगर मैं एक साथ बताऊंगा कि आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। एक बार इसको सेव कर लेते हैं। सेव करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेव हो चुका है और यहाँ पर अपन वापस से इसमें जाते हैं और इसको रिफ्रेश करते हैं, ठीक है। तो रिफ्रेश करके आप देख सकते हो ये वाला सेक्शन अपना पूरा चेंज होगा। अभी थोड़ा सा वेट कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर देखिए ये मेरा नेम हो गया, यहाँ पर मैंने आशीष ऐड किया तो थोड़ा सा उड़ा के ये यहाँ पर मैंने उदयपुर लिखा था, रैंडम नंबर, ये अपना जीमेल और एक सेक्शन अपन को उड़ाना था तो उड़ा दिया। आपके पास वेबसाइट हो तो वहाँ पर वेबसाइट का लिंक पेस्ट कर देना, ठीक है। अब ये वाला सेक्शन भी मैं आपको एडिट करके बता देता हूँ ताकि वो आपको समझ में आ जाए जल्दी से। तो इसको ही कॉपी कर लेते हैं अपन यहाँ से, ठीक है। यहाँ पर आप जाओ, कंट्रोल एफ करो, कंट्रोल वी करो और यहाँ पर एंटर मार दो, ठीक है। तो ये आ रहा है ये प्रोफेशनल स्किल, ठीक है। ये वाला फील्ड आ चुका है और ये वाला जो आपको दिख रहा है ये एच टी पी पी, जो अभी आपको ये लिंक दिख रहा है डॉट जे पी जी करके, ये उस image का लिंक है। तो आप इस image को भी चेंज कर सकते हो। वो मैं आपको image का भी बताता हूँ कैसे करना है। वैसे पहले मैं पहले वाली video में मैंने बताया था तो वैसे ही आप बता दो। यहाँ पे आप माई प्रोफेशनल स्किल में चेंज करना चाहते हो तो कर सकते हो। यहाँ पर ये सेम टू सेम वही डिस्क्रिप्शन है, तो मैं यहाँ पर भी एक बार आपको हल्का सा चेंज करके, ठीक है, यहाँ पर मैंने अपना नेम लिख दिया वापस, ठीक है। और यहाँ पर ये सोशल लिंक, अब ये जैसे कि सोशल लिंक तो वैसे मैंने बताया था कि यहाँ पर फेसबुक, ट्विटर, गूगल प्लस और लिंक्डइन है। और यहाँ पर जो हैश दिख रहा है आपको ये वाला है, इन हैश को हटाते जाओ, यहाँ पर लिंक पेस्ट कर दो, ठीक है। तो आप जो भी लिंक पेस्ट करोगे वो आपका वहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप इसका कर सकते हो। तो मैंने आपको एक video में बताया था कि आप कैसे सोशल लिंक ऐड कर सकते हो। आप चाहते हो तो मैं यहाँ पर आपको एक बार और बता देता हूँ। जैसे कि मैं एक बार ये ऐसे ही डायरेक्ट रैंडम यूट्यूब खोल लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर जो लिंक आएगा वो मैं उसको कॉपी कर लूँगा। जैसे कि मैं ये एक बार यूट्यूब डॉट कॉम ही कॉपी करके आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो इसको मैंने कंट्रोल सी किया, आप वहाँ पर ही जाओ, ठीक है। और ये गूगल प्लस की जगह मैं यहाँ पर इसको हैश को उड़ाऊँगा, यहाँ पर ये यूट्यूब डॉट कॉम पेस्ट कर दिया। और यहाँ पर गूगल प्लस जो नेम है इसको आपको डिलीट करना है और यहाँ पर आप यूट्यूब लिख दिया, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो आपको बार है मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। यहाँ पर मैं इसको क्लोज करता हूँ। ये वाला ऑप्शन देख रहे हो, अब यहाँ पर ये अपन ने कर दिया, यहाँ तक अपन सोशल लिंक तक आए। अब अपन को ये जो आपको ये चेंज करना है, ये ये जो लिखा हुआ है web design, web developer, app developer, और यहाँ पर आपको वर्डप्रेस लिखा है, तो इनको आपको चेंज करना है। साथ ही साथ ये बार भी चेंज करनी है, उनका परसेंटेज भी चेंज करना है। तो वो मैं आपको बताता हूँ कैसे करेंगे। आप यहाँ पर नीचे आओ, ठीक है, तो यहाँ पर ये आपको सबसे पहले दिख रहा है वेब डिज़ाइन, तो मैं आपको एक चेंज करके बताता हूँ, बाकी आप कर लेना। बैक स्पेस करूँगा और यहाँ लिखूँगा डाटा एंट्री, ठीक है, मैं data entry कर देता हूँ एक बार के लिए। उसके बाद यहाँ पर आपको परसेंटेज दिख रहा है, आप नाइन्टी परसेंटेज, मैं इसको एक बार के लिए 95 कर देता हूँ, ताकि क्या है आपको थोड़ा सा चेंज दिखे। अब यहाँ 95 हुआ है तो यहाँ यहाँ से अगर आप 95 करोगे तो क्या होगा कि यहाँ पर 95 होगा, बाहर में चेंज नहीं आएगा। उसके लिए आपको क्या करना होगा, ये जो 95 दिख रहा है आप इसके नीचे आओ, ये देखो यहाँ पर क्लास progress bar और ये ठीक है, यहाँ पर ये 90 ये इसी के नीचे आएगा, तो इसको भी आप 95 कर दो, ठीक है, इतना सा हो गया। अब मैं इसको वापस से सेव करता हूँ, तो यहाँ पर ये प्रोसेसिंग हो रही है। प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ पर आप आए, आप देख सकते हो पूरा के पूरा ये लेआउट अपना चेंज हो जाएगा, अपन ने जितना चेंज किया उतना। यहाँ पर देख सकते हो data entry हो गया, ये 95% के हिसाब से 95 के लिए बाहर आगे भी बढ़ गई है, ठीक है। तो आप इसको कम करोगे तो पीछे आ जाएगी और आगे करोगे तो ये आ जाएगा। यहाँ पर मैंने यूट्यूब किया था तो देखो ये यहाँ पे यूट्यूब भी आ गया, यूट्यूब का शो कर रहा है, और ये आप चेंज करेगा उसी तरह से करना है उसके नीचे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ लास्ट बच रहा है अपना ये image, ठीक है। तो ये यहाँ पर जाएंगे उसी टेम्पलेट में और यहाँ पर इसको थोड़ा सा ऊपर, यहाँ पर मैं उसको सॉरी यहाँ पर ये कहाँ गया, हाँ, तो यहाँ पर ये आप देख सकते हो कि यहाँ पर अपना एक लिंक दिख रहा होगा आपको, थोड़ा सा मैं इसको बताता हूँ आपको। अब इसको नीचे स्क्रॉल डाउन करिए तो ये यहाँ पर आपको एक जेपीजी लिंक दिखेगा, ये ये वाला आपको दिख रहा है, जैसे कि my professional skill है, ये वाला my professional skill, उसके ऊपर आपको ये जेपीजी लिंक दिख रहा है ये वाला। तो इस लिंक को आपको रिप्लेस करना है अपने लिंक से, तो वो कैसे करेंगे, यहाँ पर आओ blogger पेज में, ठीक है, इसी में जाओ और इसको अपन को ओपन करना है, मतलब अपन ने पहले जो पेज बनाया था उसको ही अपन एडिट कर रहे हैं। यहाँ पर मैं एक बार क्लिक करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर, एक image अपलोड करनी है आपको अपनी, तो यहाँ पर चूज फाइल करेंगे, image चेंज कर रहे हैं वो मैं आपको बता दूँ कैसे करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर डाउनलोड्स में चला जाता हूँ, या कहीं पर भी एक image पड़ी हो मेरी, हम्म, ठीक है, तो मैं ये वाली image एक बार, चलो ये वाली, आ, ये वाली image चूज़ करता हूँ और इसको मैं ओपन कर देता हूँ। ठीक है, तो ये वाली एक image ओपन हो गई मेरी। image ओपन होने के बाद यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, और यहाँ पर इसको रख देंगे। अब यहाँ पर आप इसको पर क्लिक कर दो और इसको यहाँ पर ये जो प्लस दिख रहा है यहाँ पर क्लिक करके इसको ओरिजिनल साइज ही कर देते हो और यहाँ पर इसको अपडेट कर देते हैं। ठीक है, अपडेट होने के बाद आपको यहाँ पर जाना है, एक बार सेव आप बाद में भी कर सकते हो पर मैं साथ ही कर देता हूँ। इस लिंक एक पर क्लिक करो और इस image पर क्लिक करो और कॉपी image address इस पर क्लिक कर दो। इस पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर जाओ वापस, आपको ये जो जेपेग लिंक दिख रहा है आप इसको पकड़ो, यहाँ से यहाँ तक एच टी टी पी तक, और इसको कंट्रोल we करके रिप्लेस कर दो और डायरेक्ट यहाँ पर ये हो गया। अब इसको मैं सेव करूँगा, बाकी सारा अपना हो चुका है कंप्लीट। ठीक है, तो मैंने इसको सेव कर दिया। अब यहाँ पर आप देखो अपन ने पूरा सेक्शन एक ही बार में एडिट कर दिया। यहाँ पर मैं जाऊँगा, इसको मारूंगा रिफ्रेश और आप देखोगे यहाँ पर मेरी image आ जाएगी। थोड़ा सा मैं इसको सेट कर लेता हूँ, एक बार रिफ्रेश हो जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये मेरी image भी आ गई। यहाँ पर मैंने चेंज कर दिया डिस्क्रिप्शन, आपको अपने अकॉर्डिंग लिखना होगा। उसके बाद ये आपका सारे डिटेल हो गई, ये आप चेंज करना चाहो माय प्रोफेशनल स्किल ये मैंने बता दिया। इसको मैंने यहाँ पर आशीष लिख दिया, थोड़ा सा चेंज करके बता दिया। सोशल लिंक में मैंने आपको यूट्यूब का बता दिया और ये इस फील्ड बाहर वाले फील्ड में मैंने आपको यहाँ पर डाटा एंट्री चेंज करके और यहाँ पर परसेंटेज को कैसे बढ़ाना है और घटाना है वो भी बता दिया। तो इस तरह से ये हो गया। नेक्स्ट video में मैं आपको ये सर्विस वाला पूरा सेक्शन बता दूंगा कि आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप कैसे कैसे आइकन, ये आइकन भी चेंज करना मैं आपको बता दूंगा और साथ ही ये तो सिंपल ही हो गया, मैं आपको आइकन चेंज करना बता दूंगा। और इसी तरह से नेक्स्ट नेक्स्ट video में अपन इस पूरे blogger को कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप comment बॉक्स में comment कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर रिप्लाई करूंगा। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलता हूं आपको नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।